हेलो गाइस, कैसे हैं आप सभी? मैं उम्मीद करता हूं आप सब ठीक होंगे। आज मैं आपको बताऊंगा अपने व्लॉगिंग के सेटअप के बारे में। बहुत सारे सवाल आपके दिमाग में आते हैं कि हम कैसे व्लॉग बनाना शुरू करें, कम से कम पैसे में कैसे हम अपना सेटअप बनाएं, कौन सा माइक ले, कौन सा ट्राइपॉड ले, कैसे उसे सेटअप करें, कैसे इंस्टॉल करें। इन सब सवालों के जवाब मैं आपको दूंगा, दिखाऊंगा बाकायदा आपको मैं सैम्पल वीडियो भी दिखाऊंगा कि कैसे एक बोया के नॉर्मल माइक में और एक व्लॉग वाले माइक में क्या डिफरेंस आता है आवाज़ का, और कैसे उसे इंस्टॉल करना है आपके ट्राइपॉड के साथ। तो ये वीडियो पूरा देखिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए।
तो दोस्तों, मैं अपने स्टूडियो में आ चुका हूँ। मैं आज आपको दिखाऊंगा बोया का वो माइक जो मैं अपने व्लॉग के लिए यूज़ करता हूँ। मैं आपको बताऊंगा कि कम पैसे में कैसे आप अच्छे व्लॉग बना सकते हैं, कैसे आपको व्लॉग बनाने स्टार्ट करने हैं और कैसे मैं अपने व्लॉग बनाता हूँ। तो सबसे पहले तो मेरे पास है बोया का माइक। ये माइक इसका मैंने कल ही आया था मेरे पास, इसको मैंने खोल लिया है, इसको मैंने यूज़ करके देखा था। तो मैं इसको ही बताऊंगा कि कैसे यूज़ करते हैं, कैसे इसे लगाते हैं, कैसे इंस्टॉल करते हैं बोया के व्लॉग वाले माइक को। ये मेरे पास एक ट्राइपॉड है, इसे हम गोरिल्ला ट्राइपॉड या मिनी ट्राइपॉड आप कुछ भी कह सकते हैं। ये हमारा फ़ोन का होल्डर है, आपको इसे इसमें ऐसे लगाना है जो कि इजीली आपको मिल जाएगा। कई बार ये आपको अलग से ख़रीदना पड़ता है फ़ोन का होल्डर, कई बार ये आपको आपके ट्राइपॉड के साथ ही मिल जाता है। तो आपको जो मैं लिंक दूंगा उसमें ये इसके साथ ही आएगा, उसमें आपको अलग से नहीं ख़रीदना पड़ता, लेकिन कई बार आपको ये अलग से ख़रीदना पड़ सकता है। तो आप इसको इसमें अच्छे से लगा लेंगे, जैसे ये मैंने इसमें लगा लिया है। इसके बाद ये हमारा बोया का माइक, देखिए कितना अच्छा लग रहा है ना ये, बिल्कुल ये बोया का माइक है। ये माइक स्पेशली व्लॉगिंग के लिए यूज़ होता है, क्योंकि जब आप ट्राइपॉड पे मोबाइल लगाते हो तो या तो आप ये माइक भी यूज़ कर सकते हो, जो कि मैं अब तक यूज़ कर रहा था, ये वाला माइक, ये भी बोया का माइक है। इसका लिंक भी मैं आपको नीचे दे दूंगा और इसका लिंक भी दे दूंगा, दोनों में से जो चाहे आप ले सकते हैं। बस इसका फ़ायदा ये है कि इसकी ये वायर छोटी है, इसकी वायर बड़ी है, तो आपको साथ में खींचनी पड़ती है। इसकी वायर में कोई दिक्कत नहीं है। तो इसे पहले तो कैसे लगाना है आपको, सबसे पहले तो आपको ये मिलेगा इसका, या अलग से आपको मिलेगा, ये आपको इसमें लगा लेना है। जैसे ये आपको अलग से मिलेगा, आप इसे इधर इधर मत लगाना, अगर आप इधर लगाओगे तो ये एरिया ज़्यादा है, कई बार अगर आप इसे लगाते हो तो टूट सकता है ये। आपको ये बिल्कुल इसमें फिट करना है कुछ ऐसे। ये अब इसमें फिट हो गया। अब ये आपका ये माइक के अंदर होल्डर इसका फिट हो चुका है। अब आप इसमें ये स्पेस है, इसमें ऐसे एंटर करोगे इसको, ये अंदर चला जाएगा, इजीली चला जाएगा। देखिए ऐसे, ये इसको ऐसे करोगे तो अंदर चला गया। अब ये इसका ये बटन है यहाँ पे, इसे आप टाइट कर देंगे।
थोड़ा इसको अपने हिसाब से सेट करके इसे आप टाइट कर देंगे। अब ये टाइट हो चुका है। अब आपको करना क्या है, आपके पास मोबाइल होगा, उस मोबाइल को आपको इधर लगाना है और उस मोबाइल की केबल को इसमें फिट करना है और ये अब आपका बन गया vlogging setup. तो अगर देखा जाए तो टोटल तीन सौ रुपये का आपको ये मिल जाएगा और इसकी जो कीमत है वो दो हज़ार के आसपास है। तो दो हज़ार और तीन, तेईस सौ रुपये में आपका सेटअप हो जाएगा। मोबाइल ऑलरेडी आपके पास होगा। जो मोबाइल मैं यूज़ करता हूँ मैंने उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। मैं सैमसंग का मोबाइल यूज़ करता हूँ। आप कोई भी अच्छा सा मोबाइल जिसमें आपको लगे कि कैमरा क्वालिटी ठीक है, आप उसे यूज़ करके व्लॉग बनाना शुरू कर सकते हैं। बस आपको ध्यान क्या रखना है इस व्लॉग के बोया माइक में, आपको जो सबसे मेन ध्यान होना चाहिए कि जब आप इससे बोलेंगे तो आप इसके नज़दीक रहकर और आप इसके बिल्कुल लेवल में रहेंगे। ऐसे बोलेंगे तो आवाज़ नहीं लेगा, ऐसे बोलेंगे तो आवाज़ नहीं लेगा। इसके बिल्कुल सामने रहकर, हाँ इतनी दूर तक चल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि व्लॉग बनाते टाइम हम ऐसे रहते हैं। तो बस आपको देखना है कि आपका जो व्लॉग, आप जब बोल रहे हैं अपने व्लॉग में, तो आपकी आवाज़ इसके सामने जितनी जाएगी उतनी अच्छी आवाज़ ये लेगा।
तो जो मैं अब भी वीडियो बना रहा हूँ, ये वीडियो मेरे इस नए माइक के साथ है। अब मैंने अपना बोया का वो माइक हटा दिया है, तो ये मेरे नए माइक के साथ बनी हुई वीडियो है। अब मैं आपको एक बार ऊपर छत पे जाके दिखाता हूँ आज का मौसम कैसा है। तो मैं अब आपको दिखाता हूँ कि खुले में आवाज़ कैसी ले रहा है। आप देख सकते हैं अभी मैं इसी माइक से बोल रहा हूँ, जो मेरा नया माइक है व्लॉग के लिए। और मैं आ गया हूँ ऊपर। पहले तो आप देख लीजिए हमारे पौधे, बारिश अच्छी हुई है तो कुछ पौधे ऐसे थे जो मुरझा गए थे, उनमें दोबारा पत्ती फूल आ गए। देख सकते हैं ये ओपन में माइक की आवाज़ है। तो आप मुझे ज़रूर बताना कमेंट में कि आपको ये आवाज़ कैसी लगी। मौसम काफ़ी अच्छा हो रखा है और मुझे लगता है नीचे सूफ़ी भौंक रही है मुझे देख के। सूफ़ी को देखिए, सूफ़ी को अगर हम ऊपर ना बुलाएं तो ये भौंकना शुरू कर देती है। सूफ़ी देखो, सूफ़ी की शरारत, कूद कूद के आ रही है और मुझे जाने नहीं दे रही है। आइए सूफ़ी से मिलिए। सूफ़ी बस जब डंडा होता है तब आराम से बैठती है, वैसे नहीं बैठती। सूफ़ी अब ये कह रही है कि मुझ, मुझे हाथ फेरो, इसे बड़ा शौक है हाथ फिरवाने का। अब हाथ ना फेरो तो ये बेचैन हो जाती है। सूफ़ी हेलो कर दे।
तो बताइए आपको कैसा लगा ये हमारा vlogging setup. ढाई हज़ार के अंदर अंदर ये सेटअप हो जाएगा, तो आप बनाना शुरू कर सकते हैं। Thank you.